हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए एक और जो है पिक आई है मेरे पास कि ये डिज़ाइन जो है बताया जाए कि किस तरीके से ये डिज़ाइन बनता है। आप ये देखेंगे ऐसा है, देखिए ये है बेसिकली डिज़ाइन। अब ये डिज़ाइन कैसे बनेगा ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। नॉर्मल वूल ले रही हूँ, दस नंबर की सिलाई से बता रही हूँ। और आपको ये बता दूँ, ये देखिए ये जो है ये बारह फंदे हैं, यहाँ बीच में उल्टे उल्टे एक एक फंदा है और उसके बाद जो ये फंदे हैं ये तेरह फंदे हैं। तो चलिए देखिए कैसे बनेगा, मैं आपको ये बता देती हूँ। अब मैंने यहाँ पे बारह और जो है ये बारह, तेरह, चौदह, चौदह तो ये हो गए, चौदह और चार और चार, आठ, नौ, दस, ग्यारह, पच्चीस, छब्बीस, यानी कि छब्बीस फंदों का ये डिज़ाइन है जो आपको मल्टीपल करते हुए अपने उसमें जाना है। तो देखिए कैसे बनाएंगे हम। अब पहला फंदा उतारूंगी और एक फंदा उल्टा बनाऊंगी ऐसे। अब ये जो बारह फंदे हैं इन्हें कैसे डिज़ाइन बनाना है देख लीजिए। धागा यहीं रखा मैंने और इसे इस तरीके से पीछे किया। अब ये जो दो है ये मुझे उल्टे बनाने हैं, तो जो धागा नहीं खींचेगा, जो खींचेगा उससे नहीं बनाना है, जो नहीं खींचेगा उससे बनाने हैं। एक और एक दो, ये बनाया आपने और इस धागे को पीछे से ऐसे खींच लिया। फिर ध्यान से देखिएगा, दोबारा दिखाती हूँ। अब ये धागा आपने ऐसे अंदर किया, अंगूठा रखा और वापस बाहर किया। अब ये दो फंदे हमें यहाँ पे उल्टे बनाने हैं, लेकिन जो फंदा, जो धागा नहीं खींचेगा उससे बनाना है। ये इससे एक और एक दो ऐसे बनाया और फिर बैक से खींच देना है। तो इस तरीके से जो है ये बनता हुआ जाएगा। ये देखिए अगेन यही, अब हमने ये दो बनाए हैं तो तीन चार और बनाने हैं, यानी कि बारह फंदों को हमें इसी तरीके से करना है। ये किया आपने, जो नहीं खींच रहा है उसे पकड़ा और इस तरीके से दो फंदे आपने उल्टे बनाए और इसको खींच दिया। अब दोबारा से ध्यान से दिखाती हूँ आपको। ये ये देखिए, ये ऐसे लाए आप, फ्रंट में अंगूठा रखा, वापस धागा ले गए। अब इसे उल्टा बनाना है तो ऐसे पकड़ा। अब जो ये इस तरीके से है, जो खींचेगा नहीं धागा उससे आपने दो फंदे उल्टे बनाने हैं, एक और एक दो, और फिर इसे पीछे से बैक से खींच देना है। तो ये देखिए एक दो तीन चार बन गया। अभी दो और बनाने हमने। ऐसे किया, ऐसे किया और इस तरीके से लिया अब जो ये जो नहीं खींच रहा है उससे दो फंदे आपने उल्टे बनाए और फिर इसे खींच दिया। अगेन धागा अपनी तरफ ऐसे, ये अब जो नहीं खींच रहा है उसे पकड़ के दो फंदे उल्टे बनाए और फिर खींच दिया। तो ये हमारे बारह फंदे हो गए, इसे और उल्टे को छोड़कर। ये पहला उतारा था, फिर उल्टा था, फिर दो दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो ये बारह फंदों में ऐसा ही सेम डिज़ाइन है। इसके बाद आपने एक फंदा उल्टा बनाना है। अब यहाँ पे हमें जाली डालनी है, तो धागा और साथ में उल्टा बनाना है। तो धागा यहीं रह ऐसे करके घुमा दिया आपने, देखिए उल्टा बनाना है और जाली डालनी है, तो धागा घुमाया और चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। फिर ये तीन को हमने इस तरीके से तीन का एक करना है उल्टे में। अब अगेन चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब चार फंदे आपने उल्टे बनाए और जाली डालनी है और साथ में एक फंदा हमें उल्टा बनाना है। तो धागा ऐसे घुमाएंगे आप और ये फंदा उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ से आपकी जो है रिपीटिशन शुरू है जो हमने यहाँ से किए थे, ये जो बारह फंदे हमने बनाए थे। धागा यहीं रहने देंगे, इसे इस तरीके से करेंगे, ये आपने उल्टे बनाने हैं, ये रिपीटिशन है इसलिए एक बार ही बता रही हूँ आपको। ये फिर खींचना है और ये लास्ट का फंदा। आप उल्टी साइड में देखिए करना क्या है। पहला फंदा उतारेंगे आप। अब जो ये दो फंदे हमने बनाए थे ये तो हम उल्टा बनाएंगे और ये जो फंदा था एक, ये हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके ये जो जाली है इसे उल्टा बनाएंगे। अब धागा आगे करके ये फंदे सीधे बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। फिर धागा अपनी तरफ करके ये जो जाली है इसे आपने उल्टा बनाना है। अगेन धागा आगे करके ये वाला फंदा सीधा बनेगा और बाकी ये बारह फंदे हमारे उल्टे बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह और ये बारह, और ये फंदा हमारा सीधा बनेगा और ये लास्ट का फंदा। अब देखिए ये हो गया इस तरीके से। अब आ गए नेक्स्ट लाइन पे। ये जो बारह है ये तो हमें ऐसे ही करने हैं, एग्जैक्टली सेम जो मैंने अभी बताया। ये उतारा, अब एक फंदा उल्टा बनाया। अब ये फंदे वही एग्जैक्टली सेम करने हैं, धागे को इस तरीके से पकड़ के ये उल्टे बनाने हैं। ये आपने जो धागा नहीं खींच रहा है उससे बनाना है, एक और एक दो, फिर खींच लिया। अब ये बारह फंदे हमने सारे ऐसे ही बनाने हैं।
अब ये देखिए, ये बारह फंदे हमारे इसी तरह डिज़ाइन के बने हैं। ये एक फंदा हमारा उल्टा बनेगा, फिर धागा आगे होगा और ये एक फंदा जो है यहाँ पे हमने जाली डालनी है। तो धागा अपनी तरफ रखेंगे, ये उल्टा बनाने के बाद धागा अपनी तरफ रखेंगे और इसे सीधा बनाएंगे आप ऐसे, फिर धागा आगे करके एक दो तीन फंदे उल्टे और तीन का एक करना है इस तरीके से। अगेन तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर ये एक सीधा बनेगा और यहाँ जाली डालनी है ऐसे और ये फंदा उल्टा बनना है। यही आपकी जो है यहाँ से रिपीटेशन शुरू हो जाएगी। ये दो जो फंदे हैं जो हमने इस तरीके से बनाने हैं। अब खींच के उल्टी लाइन जैसे मैंने अभी बताया था वैसे ही बनानी है। जाली वाला फंदा हम उल्टा बनाएंगे। देखिए ये हो गया, उतारा आपने, और ये फंदा आपने जो है ये दो फंदे हमने उल्टे ही बनाने हैं ऐसे, एक और एक दो। फिर धागा आगे करके ये फंदा सीधा बनेगा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनेंगे। अब ये धागा आगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात, ये देखिए सात फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे, यानी कि जो जाली है वो उल्टी हमेशा बनानी है। फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, ये बारह फंदे उल्टे बनेंगे। एक फंदा सीधा बनेगा और ये लास्ट का फंदा। आगे फिर से देखिए सीधी लाइन पे, ये देखिए अब वही है, ये बारह फंदे तो जिसका डिज़ाइन था वही रिपीट करना है आपने। एक फंदा उल्टा करने के बाद इसे वैसे ही ऐसे पकड़ के जैसे हम बना रहे थे उसी तरीके से जो है बनाना है इस ऐसे। ये बारह फंदे सेम बनेंगे हर लाइन में।
तो जैसे डिज़ाइन था वैसे ही बनाया है। अब धागा यहीं रख के ये उल्टा बनेगा एक फंदा, फिर धागा यहीं रख के यहाँ जाली डलनी है और दो फंदे सीधे बनने हैं, एक और एक, दो। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब हमने तीन का एक करना है उल्टे में ऐसे, अगेन दो फंदे उल्टे। आप ये देखेंगे ये फंदे घटते हुए जा रहे हैं जो उल्टे हैं। और फिर धागा आगे, दो फंदे सीधे, यहाँ पे जाली डालनी है तो ऐसे घुमा दिया आपने और एक उल्टा बनाया। और ये जो यहाँ से हमारी रिपीटेशन शुरू है वो आपने वैसे ही जो है करनी है। उल्टी लाइन वही जैसे अभी तक बताया उसी तरीके से उल्टी लाइन बनाते हुए जाएंगे। ये देखिए पहला फंदा उतार के दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब जाली के समेत दो फंदे उल्टे, यानी कि तीन फंदे हमारे उल्टे बनेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे हैं, ये देखिए। फिर एक, दो, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, अगेन ये बारह फंदे उल्टे। ये देखिए फिर से आ गए हम सीधी लाइन पे। ये तो एज इट इज जो बताया वही दो लाइंस का डिज़ाइन चढ़ता हुआ जाएगा। यहाँ पे आप ये देखेंगे ये घटता हुआ जा रहा है। फिर वही ये फंदा आपने उतार के एक फंदा उल्टा, और ये डिज़ाइन हम जिस तरीके से बना रहे थे वैसे ही आपको बनाना है, उसी सेम तरीके से। अभी देखिए फिर से बारह फंदों का जो डिज़ाइन था एज इट इज़ बना, ये फंदा उल्टा। अब यहीं पे हमने जाली डालनी है तो धागा यहीं रहने देंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, ये देखिए। फिर धागा अपनी तरफ, अब एक फंदा उल्टा बनेगा और ये तीन का एक होगा इस तरीके से। अगेन एक फंदा उल्टा, फिर धागा आगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे। यहाँ पे हमने जाली डालनी है तो ऐसे घुमाएंगे आप और एक फंदा उल्टा। फिर ये जो हमारा यहाँ से रिपीटेशन शुरू हो रहा है वो आपने उसी तरीके से जो है करते हुए जाना है।
उल्टी लाइन वही जिस तरीके से अभी तक बताती आई हूँ वैसे ही करना है। इसे उतारा और दो फंदे आपने उल्टे बनाए। अब धागा आगे एक सीधा, धागा अपनी तरफ, ये उल्टे, एक दो तीन चार, धागा आगे तीन सीधे, धागा अपनी तरफ, एक दो तीन चार फंदे उल्टे, धागा आगे एक सीधा। अब ये बारह फंदे उल्टे बनेंगे। देखिए फिर से अब ये आ गए हम ऐसे, देखेंगे आप। अगेन पहला उतारूंगी, एक उल्टा, बाकी ये डिज़ाइन तो जैसे बन रहा है वैसे ही बनेगा इस तरीके से। अभी देखिए फिर से वही बारह जो डिज़ाइन है वो बना लिया, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, यहाँ पे जाली डालनी है तो धागा यहीं रहने दिया। अब एक दो तीन चार, ये चार फंदे हमने ऐसे बनाए, धागा आगे करके तीन का एक किया इस तरीके से, फिर धागा वापस आगे और एक दो तीन चार फंदे सीधे, जाली डालनी है, धागा लपेटा, एक उल्टा, और यहाँ से आपके रिपीटेशन जो है शुरू है ऐसे। उल्टी लाइन वही जो ऐसा अभी तक बताती आ रही हूँ उसी तरीके से करते हुए आप जाएंगे। ये उतारा, दो फंदे आपने उल्टे बनाए, एक सीधा, आप अगेन ये सारे फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, एक फंदा सीधा। अब ये फंदा भी बेसिकली मैं उल्टा ही बनाऊंगी, आप ये देखेंगे ये जो है ये फंदा उल्टा बनेगा, और फिर एक दो तीन चार पाँच। अब धागा आगे एक फंदा सीधा, फिर बारह फंदे आपके उल्टे बनेंगे।
यही बेसिकली डिज़ाइन तो यहीं पे ख़त्म हो गया। अब स्टार्टिंग से फिर से वही, ये साइड तो ऐसे ही एज इट इज़ चढ़ता हुआ जाएगा। बस यहाँ पे आपने फिर से जैसा हमने यहाँ पे किया था वैसे ही करना है। एक लाइन अभी बता देती हूँ आपको, बाकी यही डिज़ाइन आपको रिपीट करते हुए जाना। अब ये फिर से एक बार बता देती हूँ, ये उतार के एक फंदा उल्टा। अब ये डिज़ाइन तो जैसे बताया वैसे ही उसी तरीके से इसको आपको चलाते हुए जो है जाना है ऐसे। ये देखिए बारह जो फंदे हैं ऐसे डिज़ाइन जो हमने बनाना है ये बना लिया। धागा अपनी तरफ एक उल्टा। अब यहाँ पे फिर से जो हमने किया था वही शुरू करना है। तो धागे को ऐसे लपेटेंगे जो ये फर्स्ट लाइन में किया था, फिर एक दो तीन चार, चार फंदे आपने उल्टे बनाए। अब इन तीनों को फिर से आपने ऐसे तीन का एक करना है। अगेन चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, और यहाँ पे हमने जाली डालनी है ऐसे लपेट के एक फंदा उल्टा, और यहाँ से रिपीटेशन आपकी शुरू हो जाएगी जैसे आपने बनाना है। तो ये देखिए यही जो लाइंस है इतनी ही आपने इसको रिपीट करते हुए जाना है। मैं दिखा देती हूँ अभी आपको, ये देखिए, ये देखिएगा, बस यही चीज़ आप करते हुए रिपीट करते हुए जाओगे तो जो ये मेरे को आपने डिज़ाइन भेजा था, जिन्होंने भी भेजा है, ये डिज़ाइन इसी तरीके से जो है बनता हुआ जाएगा। ये देखिएगा, ये है बेसिकली, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है, बहुत अच्छा चढ़ता है। अगर आप इसे सारे पे चढ़ाते हुए जाएंगे बहुत सुंदर है। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.